नमस्कार, बिहार समाचार में आप सभी का स्वागत है। आज है 20 अगस्त, तो चलिए बिहार के 15 प्रमुख खबर के बारे में जानते हैं। तो साथ में आप सभी कमेंट बॉक्स में ये जरूर लिखें कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं और अपना एक प्यारा सा लाइक इस वीडियो को जरूर कर दें। बिहार में कोरोना वायरस संक्रमण के बुधवार को अट्ठाईस नए मामले सामने आए हैं। नए मामले के सामने आने के साथ ही बिहार में कोरोना संक्रमितों की कुल संख्या बढ़कर एक लाख बारह हजार सात सौ उनसठ हो गई है। बिहार में कोरोना वायरस संक्रमण के बुधवार को राजधानी patna में सबसे ज़्यादा 422 कोरोना संक्रमित मिले हैं। patna के अलावा अन्य आठ जिलों में भी 100 से ज़्यादा कोरोना संक्रमण के मामले सामने आए हैं। वहीं 14 जिलों में आंकड़े 50 से 100 के बीच रहे हैं। मुख्यमंत्री nitish kumar ने जम्मू कश्मीर के बारामूला में हुए आतंकी हमले में शहीद हुए सीआरपीएफ जवान खुर्शीद खान और सीआरपीएफ जवान लवकुश शर्मा की शहादत के सम्मान में उनके परिजनों को राज्य सरकार की ओर से ग्यारह ग्यारह लाख रुपए अनुग्रह अनुदान देने की घोषणा की है। मुख्यमंत्री ने कहा कि इसके अतिरिक्त मुख्यमंत्री राहत कोष से शहीदों के परिवार को पच्चीस पच्चीस लाख रुपए दिए जाएंगे। मुख्यमंत्री nitish kumar ने कहा कि शहीदों के परिवार से एक एक आश्रितों को राज्य सरकार की ओर से नौकरी भी दी जाएगी। एक्टर सुशांत सिंह राजपूत की मौत के मामले की जांच सीबीआई ही करेगी। सुप्रीम कोर्ट ने बुधवार को यह आदेश दे दिया है। कोर्ट ने कहा, निष्पक्ष जांच के जरिए सही बातें सामने आएगी तो निश्चित ही उन बेकसूरों को इंसाफ मिलेगा जो बदनाम करने की कैंपेन के शिकार हुए हैं। सीबीआई जांच के फैसले से पिटिशनर को भी न्याय मिल पाएगा क्योंकि उन्होंने खुद भी इसकी मांग की थी। आपको बता दें कि सुशांत की गर्लफ्रेंड रह चुकी रिया चक्रवर्ती ने patna की जांच को मुंबई ट्रांसफर करने की अपील की थी। इस बीच महाराष्ट्र के गृह मंत्री अनिल देशमुख ने बुधवार शाम प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि हम सुशांत मामले में सीबीआई जांच का स्वागत करते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने साफ-साफ लिखा है कि मुंबई पुलिस ने सुशांत मामले की जांच की इन्वेस्टिगेशन प्रोफेशनली की है। हालांकि बाबा साहेब अंबेडकर ने जो संविधान बनाया है उसमें फेडरल स्ट्रक्चर जो है उसे देखने की जरूरत है। एक्टर सुशांत सिंह राजपूत के मौत मामले में सुप्रीम कोर्ट के सीबीआई जांच के फैसले पर मुख्यमंत्री nitish kumar ने खुशी जताई है। नीतीश ने कहा कि सीबीआई जांच से ही सुशांत के परिवारों को इंसाफ मिलने की उम्मीद है। सर्वोच्च न्यायालय के फैसले से यह साबित हो चुका है कि बिहार सरकार ने जो कदम उठाया था वह बिल्कुल सही था। एक्टर सुशांत सिंह राजपूत के मौत मामले में जांच सीबीआई करेगी। सुप्रीम कोर्ट ने बुधवार को यह फैसला सुनाया है। इस पर बिहार के डीजीपी गुप्तेश्वर पांडेय ने कहा कि न्याय की जीत है। रिया चक्रवर्ती के परिवार वालों की तरफ से मुख्यमंत्री nitish kumar पर कमेंट को लेकर डीजीपी ने कहा कि उनकी औकात नहीं है कि नीतीश पर कुछ बोल सके। nitish kumar के सपोर्ट से ही सुशांत के परिवार वालों को न्याय मिलने की उम्मीद जगी है।
राजधानी patna में बुधवार को बीपीएससी दफ्तर के बाहर रिजल्ट जारी करने की मांग को लेकर छात्रों पर पुलिस ने लाठीचार्ज किया। इसमें कई छात्र गंभीर रूप से घायल हो गए। लाठीचार्ज के बाद भी छात्र नहीं माने और सरकार व प्रशासन के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। 2018 में बीपीएससी की तरफ से सिविल इंजीनियरिंग की परीक्षा का आयोजन किया गया था। इसका रिजल्ट दो साल बाद भी जारी नहीं किया गया। इसी को लेकर छात्र बीपीएससी दफ्तर के बाहर प्रदर्शन कर रहे थे। छात्रों का कहना है कि दो साल गुजरने के बाद भी अब तक परीक्षा का रिजल्ट घोषित नहीं हुआ है। उच्च माध्यमिक विद्यालयों के चालीस हजार पचास अतिथि शिक्षकों को कोरोना के कारण लॉकडाउन अवधि का भी पारिश्रमिक भुगतान होगा। माध्यमिक शिक्षा उप निदेशक व शिक्षा विभाग के प्रवक्ता अमित कुमार ने बताया कि शैक्षणिक कैलेंडर के अनुसार स्कूल खुला रहने की तिथि का पारिश्रमिक भुगतान करना है। सभी डीओ को इस संबंध में निर्देश दिए गए हैं। अतिथि शिक्षकों को पारिश्रमिक भुगतान के लिए शिक्षा विभाग ने पिछले दिन एक सौ सत्रह करोड़ सत्ताईस लाख पैंतालीस हजार रुपये जारी कर दिया था। अतिथि शिक्षकों को वित्तीय वर्ष 2020-21 में पारिश्रमिकी के लिए एक सौ एक करोड़ ग्यारह लाख पचास हजार रुपये स्वीकृत किए गए हैं। राज्य के एक सौ उनपचास सरकारी आईटीआई में बाईस सौ अंठावन नियमित इंस्ट्रक्टर की बहाली होगी। राज्य तकनीकी सेवा आयोग के माध्यम से बहाली होगी। इसके लिए श्रम संसाधन विभाग ने आयोग को इंस्ट्रक्टर की रिक्ति भेज दी है। माना जा रहा है कि एक माह के अंदर बहाली प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। बहाली के लिए अभ्यर्थियों की लिखित परीक्षा ली जाएगी। सामान्य प्रशासन विभाग के निर्देश पर श्रम संसाधन विभाग ने नए सिरे से इंस्ट्रक्टर के रिक्त पदों का आकलन किया है। इन पदों में स्वर्ण वर्ग को 10 प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान भी जोड़ा गया है। पिछले तीन साल में राज्य में आईटीआई की संख्या दोगुनी यानी एक सौ उनचास हो गई है। प्रत्येक अनुमंडल में कम से कम एक आईटीआई खोलने का सरकार का संकल्प तो पूरा हो गया, लेकिन आईटीआई में ट्रेड के अनुसार इंस्ट्रक्टर नहीं रखे जा सके हैं। मानसून सत्र शुरू होते ही बिहार में सामान्य से छियासी फीसदी तक अधिक बारिश रिकॉर्ड किया गया। जैसे जैसे मानसून सत्र में रफ्तार पकड़ा, बारिश के औसत में लगातार गिरावट होती गई। अगस्त महीने में मौसम शुष्क रहने से बारिश का औसत लगातार गिरता गया। अगस्त के पहले हफ्ते में जहां बिहार के अड़तीस जिलों में सामान्य से छप्पन फीसदी तक अधिक बारिश रिकॉर्ड किया गया था, वहीं दूसरे सप्ताह में कम बारिश होने से सामान्य से सैंतीस परसेंट अधिक बारिश रिकॉर्ड किया गया। चार दिनों तक मौसम शुष्क रहने की वजह से बिहार में सामान्य से तीस फीसदी कम बारिश रिकॉर्ड किया गया। वहीं मौसम विभाग के जारी सूचना के अनुसार अगले चार दिनों तक गर्मी से नहीं मिलेगी राहत। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अगुवाई में केंद्रीय कैबिनेट की बुधवार को बैठक हुई, जिसमें कई बड़े फैसले लिए गए। अब केंद्र सरकार की नो, सरकारी नौकरियों के लिए एक ही टेस्ट होगा। केंद्रीय कैबिनेट ने इस पर मुहर लगा दी है। केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने इस फैसले के बारे में जानकारी देते हुए बताया कि देश में सरकारी नौकरियों के लिए 20 से अधिक भर्ती एजेंसियां हैं। सरकारी नौकरियों के लिए युवाओं को बहुत से टेस्ट देने होते हैं। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने इसे समाप्त करने के लिए एक ऐतिहासिक फैसला लिया है। राष्ट्रीय भर्ती संस्थान एनआरए कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट लेगी, जिसका करोड़ों युवाओं को फायदा मिलेगा। केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने केंद्रीय कैबिनेट के फैसले की जानकारी देते हुए बताया कि कॉमन एंट्रेंस टेस्ट की मेरिट लिस्ट तीन साल तक मान्य रहेगी। इस दौरान कैंडिडेट अपनी योग्यता और प्राथमिकता के हिसाब से अलग अलग सेक्टर में नौकरियों के लिए आवेदन कर सकेंगे। यह एक ऐतिहासिक बदलाव है। बिहार विधानसभा चुनाव के पहले विभिन्न राजनीतिक दलों में आवाजाही तेजी होती दिख रही है। इसी से जुड़ी बड़ी खबर है कि राष्ट्रीय जनता दल सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को उनके समधी चंद्रिका राय ने झटका दिया है। हालांकि लालू इसके लिए पहले से तैयार थे। चंद्रिका राय समेत आरजेडी के तीन और विधायक गुरुवार को जनता दल यूनाइटेड की सदस्यता लेने जा रहे हैं। इसके पहले आरजेडी के तीन विधायक जेडीयू में शामिल हो चुके हैं। मुख्यमंत्री कुशल श्रमिक उद्यमी क्लस्टर योजना के तहत जिले में 20-20 लाख की दो परियोजनाएं शुरू होगी। इसको लेकर जिला अधिकारी डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने बुधवार को उद्योग विभाग की योजनाओं की समीक्षा बैठक में महत्वपूर्ण निर्देश दिए। बताया गया कि जिले के बोचाहा प्रखंड में लहटी व दूसरा सकरा में सैनिटरी पैड निर्माण हेतु क्लस्टर का निर्माण किया जा रहा है। यह दोनों परियोजना जिले के लिए चिन्हित पीएसयू बिहार पुल निर्माण निगम लिमिटेड द्वारा पोषित की जा रही है। बिहार में लॉकडाउन की अवधि को बढ़ा दिया गया है। अब 6 सितंबर तक बिहार में लॉकडाउन लागू किया है, जिसको लेकर सरकार की ओर से गाइडलाइंस भी जारी कर दिए गए हैं। केंद्र सरकार के गाइडलाइंस को बिहार में लागू किया गया है। सरकार की ओर से लॉकडाउन के दौरान क्या खुलेगा, क्या बंद रहेगा, उसकी पूरी लिस्ट जारी की गई है और आपको न्यूज़ 24/7 में इसका वीडियो भी मिल जाएगा। सरकार के निर्देश के बावजूद पटना बस स्टैंड से धड़ल्ले से बसों का परिचालन हो रहा है। खबर मिलने के बाद जिला प्रशासन की नींद खुली और उसने कार्रवाई करते हुए मीठापुर बस स्टैंड से कई बसों को जब्त किया है। samastipur जिले में पिछले एक महीने से कई क्षेत्रों में बाढ़ की स्थिति बरकरार है। बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों के लोग परेशान हैं, उनका सामान्य जनजीवन पूरी तरह से अस्त व्यस्त चल रहा है। जिन क्षेत्रों में पानी घट रहा है वहां के लोगों के सामने एक नई परेशानी है। सड़ांध की बदबू से लोग त्रस्त है। लगातार नए इलाकों में बाढ़ का पानी फैल रहा है। मंगलवार तक जिले के इकसठ पंचायत में बाढ़ का पानी प्रवेश कर चुका था। इनमें से 18 पंचायत पूरी तरह से बाढ़ प्रभावित हो चुका, वहीं तिरालीस पंचायत में आंशिक रूप से बाढ़ का पानी घुसा हुआ है। गंगा का जलस्तर लगातार बढ़ता ही जा रहा है, जिससे लोग और भी परेशान होते जा रहे हैं। अंत में सबसे बड़ी खबर, वैश्विक महामारी कोरोना संकट काल में लॉकडाउन में बेरोजगार होकर घर लौटे असंगठित क्षेत्रों के बेरोजगारों को रोजगार देने के कवायद से जिला प्रशासन ने तेज करी है। जिला प्रशासन की ओर से एक विशेष ऐप का निर्माण कराया जा रहा है।
असंगठित क्षेत्रों के प्रवासी श्रमिकों को इस ऐप से जोड़ा जा रहा है। इस ऐप में कोई भी बेरोजगार अपना पंजीकरण खुद भी करा सकेगा। यह ऐप जल्द ही जनता के सामने आएगा। इस ऐप से रोजगार देने के लिए सेवा प्रदाता कंपनियों व फैक्ट्रियों के संचालकों को भी जोड़ा जाएगा, जिससे अब राज्य के जितने भी बेरोजगार हैं उनको रोजगार इस ऐप की सहायता से जल्द ही मिल पाएगा। इसी के साथ ही आज के समाचार में इतना ही। देखते रहिए न्यूज़ 24/7। साथ में चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस करें।